नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
1932 आधारित नियोजन नीति राजभवन में भाजपा ने रोका। मुख्यमंत्री झारखंड में 1932 आधारित खतियान नियोजन नीति को विधानसभा से पारित करके हमने राजभवन को भेज दिया था, लेकिन भाजपा ने उसे रोक दिया है। आदिवासी सरना धर्म कोड को लागू करने पर भी भाजपा ने रोक लगा दी है, क्योंकि भाजपा कभी भी झारखंड के लोगों और यहाँ के आदिवासियों की हितैषी नहीं रही है। यह बातें सोमवार को गोमो और बेरमो की चुनावी सभा को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कही है। उन्होंने कहा है कि भाजपा को आज देश का बड़का झूठा पार्टी का नाम दिया गया है। ये जो बोलती है वो कभी नहीं करती है, सिर्फ जनता को झूठ बोलकर बरगलाने का काम कर रही है। मुख्यमंत्री गिरिडीह लोकसभा से इंडिया गठबंधन के प्रत्याशी मथुरा प्रसाद महतो और धनबाद से अनुपमा सिंह के पक्ष में लोगों से मतदान की अपील करने आए थे। मुख्यमंत्री चंपई सोरेन ने कहा है कि अगर झारखंड को बचाना है, आदिवासियों को बचाना है तो भाजपा को दरकिनार करना होगा। भाजपा के प्रधानमंत्री एक भी जन कल्याणकारी योजनाओं को लागू नहीं कर पाएंगे। ईडी ने हेमंत सोरेन की अंतरिम जमानत का किया विरोध। रांची में हुए जमीन घोटाले के मामले में जेल में बंद झारखंड के पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की अंतरिम जमानत की याचिका का ईडी ने विरोध किया है। सुप्रीम कोर्ट में सोमवार को हलफनामा दायर कर जांच एजेंसी ने कहा कि जांच में जुटाए गए सबूतों से साफ पता चलता है कि हेमंत सोरेन ने अवैध तरीके से जमीन पर कब्जा किया है। जस्टिस संजीव खन्ना और दीपांकर दत्ता ने पिछले हफ्ते हेमंत की अंतरिम जमानत पर ईडी को सोमवार तक जवाब दाखिल करने का निर्देश देते हुए सुनवाई अवकाशकालीन पीठ के समक्ष सूचीबद्ध कर दिया था। अपने हलफनामे में ईडी ने कहा है कि पीएमएलए एक्ट की धारा 50 के तहत दर्ज किए गए गवाहों के बयानों से साबित हो रहा है कि सोरेन ने 8.86 एकड़ जमीन का अवैध अधिग्रहण कर कब्जा किया है। लोकसभा चुनाव प्रचार के लिए अंतरिम जमानत देने की मांग का विरोध करते हुए ईडी ने कहा है कि चुनाव प्रचार करने का अधिकार न तो मौलिक है न संवैधानिक, यहां तक कि यह कानूनी अधिकार भी नहीं है। हलफनामे में जांच एजेंसी ईडी ने कहा है कि हेमंत सोरेन की ओर से राज्य कमिश्नरी का दुरुपयोग कर जांच को विफल करने और अपराध की आय को अपने करीबी लोगों के माध्यम से बेदाग के रूप में पेश करने का प्रयास किया गया है। झारखंड मौसम आंधी बारिश का ऑरेंज अलर्ट जारी। राज्य के कई हिस्सों में मंगलवार को तेज हवाओं के साथ वज्रपात हो सकता है, साथ ही बारिश भी हो सकती है। इसको लेकर भारतीय मौसम विज्ञान विभाग रांची केंद्र ने 21 और 22 मई को उत्तर पूर्वी भाग, दक्षिणी भाग और मध्य भाग के रांची, बोकारो, गुमला, हजारीबाग, खूंटी व रामगढ़ के लिए ऑरेंज अलर्ट जारी की है। मौसम विभाग के अनुसार इन इलाकों में 40 से 50 किलोमीटर प्रति घंटा के हिसाब से हवा चलेगी। वज्रपात होने के साथ बारिश की भी संभावना है। इसके बाद 23 और 24 मई को भी राज्य के अन्य हिस्सों के लिए येलो अलर्ट जारी किया गया है। इस समय भी तेज हवाओं के वज्रपात की चेतावनी जारी की गई है। बताया गया है कि रांची में गर्म हवा का प्रवाह कमजोर हो गया है।
झारखंड के किसानों को मोटे अनाज की खेती पर मिलेंगे पैसा। राज्य सरकार ने मोटे अनाज की खेती को बढ़ावा देने का निर्णय लिया है। इसकी खेती करने वाले किसानों को प्रोत्साहन राशि दी जाएगी। कम से कम एक एकड़ और अधिकतम पाँच एकड़ भूभाग पर खेती करने पर इसका लाभ मिलेगा। इन्हें तीन से पंद्रह हजार रुपये तक दिए जाएंगे। बता दें दो हज़ार तेईस चौबीस से सत्ताईस अट्ठाईस तक पाँच वर्षों के लिए यह योजना प्रस्तावित है। राज्य के सभी चौबीस जिलों में लागू होगी। राष्ट्रीय किसान दिवस पर बाजरा की खेती करने वाले राज्य के दस किसानों को पुरस्कृत किया जाएगा। इसमें पचास हजार रुपये नकद दिए जाएंगे। राज्य सरकार मोटे अनाज की खेती को बढ़ावा देने के लिए मिशन मिलेट लाई है। मोटे अनाज की श्रेणी में बहुत से अनाज आते हैं। इसमें रागी, लाछमी या मड़ुआ, बाजरा, कलमी, कोदो, जंगोरा आदि इसकी खेती को बढ़ावा देने का निर्णय लिया गया है। गोड्डा में सीबीआई ने तीन अफसरों को किया गिरफ्तार। गोड्डा में सीबीआई ने तीन अफसरों को गिरफ्तार किया है। धनबाद ब्रांच की एसीबी की टीम ने सोमवार को यह कार्रवाई की है। सीबीआई की टीम ने राजमहल कोल परियोजना के तीन अधिकारियों को घूस लेते गिरफ्तार किया है। इनमें मुख्य प्रबंधक, उप प्रबंधक और सहायक रेवेन्यू ऑफिसर शामिल हैं। टीम ने एक को पच्चीस हजार और दूसरे को पचास हजार रुपये घूस लेते रंगे हाथ गिरफ्तार कर लिया है। मुआवजे का भुगतान करने के एवज में इन अधिकारियों ने छह लाख घूस मांगी थी। शिकायतकर्ता हैदर अंसारी द्वारा सीबीआई से शिकायत की गई थी कि राजमहल परियोजना के मुख्य प्रबंधक परमेश्वर यादव, उप प्रबंधक विपिन कुमार व सहायक रेवेन्यू ऑफिसर पवन कुमार महतो ने बारह लाख रुपए मुआवजा का भुगतान करने के एवज में छह लाख रुपए की घूस मांग की है। नगर निकाय चुनाव जुलाई में और जून में ट्रिपल टेस्ट। लोकसभा चुनाव की समाप्ति के तुरंत बाद ही झारखंड में नगर निकाय चुनाव की प्रक्रिया शुरू हो सकती है। झारखंड राज्य पिछड़ा वर्ग आयोग इसकी तैयारी में जुट गया है। मध्य प्रदेश की तर्ज पर ही झारखंड में ट्रिपल टेस्ट कराया जाएगा। जानकारी के अनुसार आयोग की एक टीम मध्य प्रदेश जाकर ट्रिपल टेस्ट को लेकर सर्वे भी कर चुकी है। आयोग के अध्यक्ष योगेंद्र प्रसाद को टीम ने रिपोर्ट भी सौंप दी है। आयोग की ओर से ट्रिपल टेस्ट का पूरा खाका तैयार कर लिया गया है। राज्य में निकाय चुनाव शीघ्र कराने को लेकर हाई कोर्ट पूर्व में निर्देश दे चुका है। फिलहाल मामला हाई कोर्ट में चल रहा है। चार जून को आचार संहिता समाप्त होते ही पिछड़ा वर्ग आयोग द्वारा रिपोर्ट सरकार को सौंप दी जाएगी। सरकार की अनुमति मिलते ही जून में ही राज्य के अड़तालीस नगर निकायों में ट्रिपल टेस्ट कराया जाएगा। आयोग के सूत्रों ने बताया है कि सभी अड़तालीस निकायों में पिछड़े वर्ग की संख्या और उनकी आर्थिक स्थिति का सर्वे किया जाएगा। हजारीबाग में तिरसठ प्रतिशत, कोडरमा में इकसठ प्रतिशत और चतरा में साठ प्रतिशत वोटिंग। झारखंड की तीन चतरा, हजारीबाग और कोडरमा लोकसभा सीटों व गांडे विधानसभा उपचुनाव के लिए वोटिंग सोमवार 20 मई को शांतिपूर्ण संपन्न हो गई है। इस दौरान सुरक्षा के कड़े प्रबंध किए गए थे।
शाम पाँच बजे तक के वोटिंग प्रतिशत जारी किए गए हैं। इसके अनुसार चतरा में साठ पॉइंट दो छः फीसदी, कोडरमा में इकसठ पॉइंट छः जीरो फीसदी व हजारीबाग में तिरसठ पॉइंट छः छः फीसदी वोटिंग हुई है। वहीं गांडे विधानसभा उपचुनाव के लिए छियासठ पॉइंट चार पाँच प्रतिशत मतदान हुआ है। बता दें, चतरा लोकसभा क्षेत्र में 20 मई को साठ पॉइंट दो छः फीसदी वोटिंग हुई है। वहीं लातेहार विधानसभा क्षेत्र में शाम पाँच बजे तक मतदान प्रतिशत साठ पॉइंट छः दो फीसदी रहा। वहीं मनिका विधानसभा क्षेत्र में मतदान का प्रतिशत पचपन पॉइंट आठ चार प्रतिशत रहा है। सोमवारी पर बाबा मंदिर में अस्सी हजार लोगों ने किया जलार्पण। वैशाख मास त्रयोदशी तिथि तथा सोमवार होने के कारण बाबा मंदिर में सुबह से लेकर शाम तक भक्तों का तांता लगा रहा। पट बंद होने तक करीब अस्सी हजार भक्तों ने जलार्पण किए हैं। इस दौरान आम भक्तों को काफी परेशानियों का सामना करना पड़ा है। आम कतार क्यू कॉम्प्लेक्स के बाहर तो कूपन वाली कतार भी मंदिर परिसर तक पहुंच गई थी। आम कतार से लोगों को चार से पाँच घंटे तो कूपन वाले कतार में दो से तीन घंटे का समय जलार्पण में लग रहा था। इसकी मुख्य वजह मंदिर में पुलिस बल की कमी बताई जा रही है। अत्यधिक भीड़ होने के कारण मंदिर का पट रात करीब आठ बजे बंद हुआ। घंटों कतार में लगा जाम सोमवार को लोगों को कतार में काफी परेशानी हुई है। उमस भरी गर्मी में पंखों की हवा भी राहत नहीं दे रही थी। चतरा में एक और हजारीबाग के दो बूथों पर सामूहिक वोट बहिष्कार। लोकसभा चुनाव 2024 के तहत झारखंड में सोमवार को दूसरे चरण का मतदान हुआ है। लोकतंत्र के इस महापर्व में लोगों ने बढ़ चढ़कर हिस्सा लिया, लेकिन चतरा के एक और हजारीबाग के दो बूथों पर लोगों ने मतदान का सामूहिक बहिष्कार कर दिया है। चतरा संसदीय क्षेत्र के पांकी विधानसभा अंतर्गत गोगाड़ गांव के लोग मतदान केंद्र बदले जाने से नाराज थे, जबकि हजारीबाग संसदीय क्षेत्र के कुसुम्भा गांव के लोगों ने रेलवे ओवरब्रिज बनाने की मांग को लेकर वोटिंग नहीं की है। इस दौरान प्रशासनिक अधिकारियों का समझाना बुझाना भी काम नहीं आया। चतरा संसदीय क्षेत्र के गोगाड़ गांव के उत्क्रमित मध्य विद्यालय में बूथ संख्या 225 बनाया गया था। राजधानी की तीनों डैमों का जल स्तर घटा। राजधानी की प्यास बुझाने वाले तीनों डैमों का जल स्तर घट गया है। फिलहाल कांके, रुक्का और हटिया डैम में क्षमता से 8 से 19 फुट तक पानी कम है। विभागीय अभियंताओं का कहना है कि पिछले साल राज्य में 1444 मिलीमीटर वर्षा हुई। इसके बावजूद डैमों में क्षमता से पानी कम रहना अच्छे संकेत नहीं है। उन्होंने कहा कि फिलहाल तो डैमों में आपूर्ति के लिहाज से पर्याप्त पानी है। वहीं मानसून शुरू होने में अभी लगभग एक माह का समय बचा है। अगर इस दौरान बारिश नहीं हुई तो राजधानी में जल संकट उत्पन्न हो सकता है। वहीं मानसून के दौरान भी अगर कम बारिश हुई तो आने वाले समय में जल संकट गहरा सकता है। विभाग से मिली जानकारी के अनुसार हटिया डैम की क्षमता उनचालीस फीट है। इसमें फिलहाल 20 फीट 6 इंच पानी बचा हुआ है।
जमशेदपुर में अरविंद केजरीवाल की चुनावी सभा आज। इंडी गठबंधन ने जमशेदपुर संसदीय सीट पर जीत के लिए पूरी ताकत झोंक दी है। इसी क्रम में मंगलवार को बिष्टुपुर गोपाल मैदान में चुनावी जनसभा होगी। इसमें दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल, पंजाब के मुख्यमंत्री भगवंत मान सिंह पहुँच रहे हैं। इस चुनावी जनसभा को मुख्यमंत्री चंपई सोरेन और पूर्व मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन की पत्नी कल्पना मुर्मू सोरेन भी संबोधित करेंगे। इनके साथ ही इंडी गठबंधन के विभिन्न राजनीतिक दलों के नेता भी चुनावी जनसभा में शिरकत करेंगे। बता दें, सोमवार को चुनावी जनसभा को सफल बनाने के लिए साकची शीतला मंदिर के समीप झामुमो के मुख्य चुनावी कार्यालय में झामुमो के सभी विधायकों की बैठक हुई है। अंतिम दो चरण के लिए बीजेपी ने झोंकी ताकत। झारखंड में सात सीटों पर लोकसभा चुनाव संपन्न हो गया है। अब बाकी बची सात सीटों में रांची, जमशेदपुर, धनबाद और गिरिडीह जैसे शहरी केंद्र हैं। संताल में दुमका, गोड्डा और राजमहल भी शहरी मतदाताओं वाला क्षेत्र है। भारतीय जनता पार्टी अब अपने प्रचार अभियान को इन सीटों पर केंद्रित करेगी। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 28 मई को साहेबगंज सीट के लिए चुनाव प्रचार करने लिट्टीपाड़ा आएँगे। उनका दुमका लोकसभा में भी आने का कार्यक्रम बनाया जा रहा है। वहीं उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ के कार्यक्रम बाकी बचे सात सीटों पर प्रमुखता से लगाए जा रहे हैं। झारखंड के नेताओं में अर्जुन मुंडा और प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी सभी सात सीटों पर लगातार भ्रमण करेंगे। आलमगीर आलम के पीएस ने ईडी के सामने खोल दी पोल। आलमगीर आलम के निजी सचिव संजीव कुमार लाल ने स्वीकार किया है कि उसके ठिकाने से बरामद बत्तीस पॉइंट दो जीरो करोड़ रुपए मंत्री के थे। वह ठेकेदारों और अफसरों से टेंडर के कमीशन का पैसा वसूलता था और मंत्री तक पहुंचाता था। संजीव लाल व उसके नौकर जहांगीर आलम से रिमांड पर ईडी की पूछताछ चल रही है। मंगलवार को दोनों की चौदह दिनों की रिमांड अवधि समाप्त होगी। इसके बाद उन्हें ईडी की विशेष अदालत में प्रस्तुत किया जाएगा। संजीव और जहांगीर ने ग्रामीण विकास विभाग में टेंडर कमीशन का पूरा तंत्र ईडी के समक्ष खोला है। वर्क ऑर्डर देने के एवज में डेढ़ प्रतिशत कमीशन लिया जाता था। इससे संबंधित सूची भी ईडी के हाथ लग गई है। भाजपा ने सांसद जयंत सिन्हा को भेजा नोटिस। भारतीय जनता पार्टी बीजेपी ने झारखंड के हजारीबाग से सांसद और पूर्व केंद्रीय मंत्री जयंत सिन्हा को कारण बताओ नोटिस भेजा है। बीते दिनों पार्टी ने जयंत सिन्हा का टिकट काटकर मनीष जायसवाल को हजारीबाग से अपना प्रत्याशी घोषित कर दिया था। भाजपा ने जब से हजारीबाग से मनीष जायसवाल के नाम का ऐलान किया है, तब से जयंत सिन्हा ने पार्टी के चुनाव प्रचार और बाकी कार्यक्रमों से दूरी बना ली है। इसी वजह से भाजपा ने जयंत सिन्हा को कारण बताओ नोटिस भेजकर जवाब मांगा है। भाजपा के प्रदेश महासचिव आदित्य साहू ने नोटिस में कहा है कि जब से पार्टी ने मनीष जायसवाल को हजारीबाग लोकसभा सीट से उम्मीदवार घोषित किया है, तब से आप संगठनात्मक कार्यों और चुनाव प्रचार में कोई दिलचस्पी नहीं ले रहे। आपने अपने मताधिकार का प्रयोग करना भी उचित नहीं समझा। आपके आचरण के कारण पार्टी की छवि खराब हुई है। पार्टी ने जयंत सिन्हा से दो दिनों के अंदर स्पष्टीकरण मांगा है।
जेपीएससी पीटी में एक सीट सुरक्षित रखने का निर्देश। जेपीएससी ग्यारहवीं की प्रारंभिक परीक्षा में अभ्यर्थी की ओएमआर सीट रद्द करने के खिलाफ दायर याचिका पर सोमवार को हाई कोर्ट ने सुनवाई की है। इसके बाद अदालत ने जेपीएससी को प्रार्थी के लिए एक सीट सुरक्षित रखने का आदेश देते हुए 14 जून तक जवाब मांगा है। सुनवाई के दौरान प्रार्थी मयंक कुमार सिंह की ओर से अधिवक्ता ने कोर्ट को बताया है कि पीटी के दौरान प्रार्थी ने अपने रोल नंबर भरने वाले गोले स्थान में एक अंक भरने में गलती कर दी थी। परीक्षा के दौरान सुधार भी दिया था। 22 अप्रैल 2024 को जब पीटी रिजल्ट निकला तो प्रार्थी को अनारक्षित श्रेणी में दो सौ बानवे अंक प्राप्त हुए थे, जबकि कट ऑफ 244 ही था। चूँकि प्रार्थी मयंक का पीटी मार्क्स कट ऑफ से अधिक आया है, ऐसे में तकनीकी आधार पर ओएमआर सीट रद्द करना अनुचित है। भाजपा के सभी चौदह सीटें एनडीए जीत रही बाबूलाल मरांडी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने सोमवार को राज्य की तीन लोकसभा सीट एवं गांडेय विधानसभा उपचुनाव संपन्न होने पर राज्य की जनता का आभार जताया है। उन्होंने कहा है कि एनडीए राज्य की सभी चौदह लोकसभा सीट जीतेगा। गांडेय विधानसभा उपचुनाव में भी एनडीए प्रत्याशी की जीत तय है। उन्होंने कहा कि 400 पार का लक्ष्य एनडीए के लिए कठिन नहीं है। पिछली बार भी भाजपा ने 303 सीट जीती थी, एनडीए ने तीन सौ तिरपन सीट जीती थी। अब सैंतालीस सीट ही आगे बढ़ना है, जो जनता के आशीर्वाद से संभव है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पिछले दस वर्षों में जो काम किया है वह किसी से छुपा हुआ नहीं है। चाहे प्रधानमंत्री आवास हो, चाहे गैस कनेक्शन हो, घर घर नल से जल पहुंचाना हो, चाहे आयुष्मान योजना के तहत पाँच लाख रुपए का मुफ्त इलाज हो, कोई व्यक्ति भूखे न सोए, इसके लिए प्रति माह मुफ्त राशन देने का हो, सभी लोगों को इनकी जानकारी है। मरांडी ने कहा है कि इसके अलावा भी विकास की कई काम हुए हैं। धन्यवाद।